नमस्कार दोस्तों सुजकी मोटर का कैमपस प्लेस्मेंट लगाया जा रहा है इसका ओफिस्यल नोटिफिकेशन आ गया है इसमें जो सैलर जहने वाली है 17700 से 21500 पर मन्त रहने वाली है इसमें आईटियाई पास बच्चे इलिजिबल है और हसलपूर गुजरात में आपका कौन-کौन से बच्चे इसमें इलिजिबल है सारी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिल जाए गी सिर केमपस प्लेस्मेट यहां पर ही तैकि को यह समक्ता जारिक को लगाया जारा है और क्या जानकारी आपको मिलेगी इस वीडियो में तो कंपनि नाम जो रहने वाला आपका FTC और Apprentice पोस्ट पे आपको रखा जाएगा इसमें दो पोस्ट है जिनकी सेलरी अलग-अलग है जॉब लोकेशन जो है आपका गुजरात में रहने वाला है एक्सपीरियंस फ्रेशर इलेजबल है इसमें एक्सपीरियंस की कोई नीड नहीं है एक्सपीरियंस की 2020, 2021, 2022 और 2023 के बच्चे इसमें इलेजबल है जिनका 2016-2017 है वो इस कैमपस में ना जाएं और चाहे HCVT से ट्रेड आपने कर रखा है या NCVT से किसी भी से कर रखा है आप इसमें इलेजबल हो ट्रेड की बात करते हैं तो फिटर, डिजल मकैनिक, मोटर मकैनिक, टर्नर, मसीनिस्ट, वेल्डर, इलेक्ट्रिसियन, टूल एंडाई मेकर, प्लास्टिक प्रोसेस ओपरेटर, ट्रैक्टर मकैनिक, पेंटर, जनरल ये ट्रेड के बच्चे इसमें इलेजबल हैं, FTC वालों का 21,500 में से आपका PF, ESI, कैंटीन का सारा चार्ज कार्ट करके 15,500 रुपए पर मन्थ इन हैंड मिल जाएगा, एज की बात करें, 18 से 24 साल एज की क्राइटिरिया रहने वाली है और रिक्वायर डॉकुमेंट्स, रिजूम, तेंथ की मार्शिट, आईटी आई की मार्शिट, पासपोर्स वाइज फोटो, आधार कार्ड और पैन कार्ड ये सारे डॉकुमेंट्स आपको ओर्जिनल लेके जाना है, और इनके दो से तीन सेट फोटो कापी कराके लेके जाना है वर्जिनल डाकुमेंट्स इसलिए लेके जाना है कि डाकुमेंट्स का वैरिफिकेशन करते हैं इसलिए डाकुमेंट्स वर्जिनल लेके जाना जरूरी होता है और जब वर्जिनल डाकुमेंट्स लेके जाना तो उसको संभाल के रखें सेलेक्शन प्रोसेस रिटन टेस्ट होगा फिर उसके बाद में आपका इंटर्व्यू लिया जाएगा कैमपस डेट टाइम और वेन्यू की बात करें तो 5 अक्टूबर 2023 को कैमपस प्लेश्मेंट लगाया जा रहा है दस बज़े आपको कैमपस अस्थान पे पहुच जाना है अस्थान जो रहने वाला आपका गौर्मेंट आई टी आई शिवपुरी जहांसी रोड शिवपुरी MP में कैंपस प्लेश्मेंट लगाया जा रहा है अधिक जानकारी के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा यहां से आपको कॉलेज का नंबर मिल जाएगा तो आप घर बैठे बैठे कॉन्टेक्ट कर सकते हो और जानकारी ले सकते हो वीडियो अच्छी लगी हो दोस्तों के साथ में सेयर करें जिससे उनकी थोड़ी हेल्फ हो जाए और चैनल पे नए है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें